Hi guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ministry of education government of India की तरफ से निकली हुई बात कर लेते हैं वैकेंसीज की। टोटल थर्टी थर्टी फाइव plus vacancies है आपकी, जिसमें आप ऑल इंडिया से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, कोई ईमेल नहीं करना, कुछ नहीं करना, कोई रिटन एग्जाम आपका नहीं होगा, ऑफलाइन ही आपका इंटरव्यू होगा। इसमें इंटरव्यू आपका ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन आप फॉर्म भरोगे, कोई फीस नहीं है आपकी फॉर्म भरने के लिए, तो आप आराम से भर सकते हो। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से मिनिस्ट्री की पोस्ट सैलरी बहुत शानदार आपको मिल रही है। तो बात कर लेते हैं government of India ministry of education department क्या रहेगा आपका, department of school education and literacy ministry of India में वेरियस कैटेगरी की पोजीशन है, जो टेक्निकल सपोर्ट ग्रुप और प्रोजेक्ट का नाम क्या है, समग्र शिक्षा प्रोजेक्ट, यानी कि एस एस ए, समग्र शिक्षा अभियान की तरफ पोस्ट है इसके अंदर, राइट। तो देखो एडसिल इनवाइट कर रहा है आपका online application from eligible candidate for principal chief staff की दो पोजीशन है, चीफ कंसल्टेंट की चार पोजीशन है, सीनियर कंसल्टेंट की सेवन पोजीशन है एंड कंसल्टेंट की ट्वेंटी सिक्स पोजीशन है। और सभी पोस्ट कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर रहेंगी, जिस जो रहेंगे आपकी टेक्निकल सपोर्ट ग्रुप समग्र शिक्षा अभियान प्रोजेक्ट के अंदर। अब आपको इसमें अप्लाई करना है ऑनलाइन। अब बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में, सीधे पहले हम जाते हैं वैकेंसीज की तरफ, बात करते हैं वैकेंसीज क्या क्या है, कैसे कैसे आपको इसे फॉर्म फिल करना है। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस के तहत ये वैकेंसीज निकली हुई है समग्र शिक्षा अभियान में। तो उसमें बात करते हैं only Indian citizen can apply, right. अब देख देखो जो स्टार्टिंग पोस्ट है आपकी, ये चीफ कंसल्टेंट वगैरह, इसमें तो एक्सपीरियंस आपको चाहिए दस दस साल का एक्सपीरियंस, ठीक है, अगर है तो इसमें भरना, बाकी अदर पोस्ट के भी मैं बात करूंगा। देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस समग्र शिक्षा प्लानिंग एंड पॉलिसी में एक दो पोजीशन है, पचपन साल maximum age, masters degree in social science, education, social work और टू ईयर या फिर टू ईयर का पीजी डिप्लोमा विद सिक्सटी परसेंट marks, साथ में दस साल एक्सपीरियंस। तो इसको मैं देख ही नहीं रहा हूँ। अगली पोजीशन की बात करूं तो वो है चीफ कंसल्टेंट, चार position, forty five year maximum age और आपकी कितनी एक लाख बीस हज़ार से डेढ़ लाख सैलरी आपकी रहेगी, मास्टर्स इन सोशल साइंसेस, और तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, इसमें, और साथ में आठ साल का एक्सपीरियंस। फिर चलते हैं अगली पोजीशन पर, जो रहेगी आपकी कौन सी पोजीशन रहेगी आपकी, वो रहेगी आपकी सीनियर कंसल्टेंट, सेवन पोजीशन है, मैक्सिमम एज फोर्टी ईयर रहने वाली है आपकी, इसमें एक लाख से एक लाख बीस हज़ार सैलरी मिलेगी। तो पोजीशन चार सात पोजीशन है। पहली है access in infrastructure, quality innovation, E C C E N F L N, Nipun Bharat mission and I C T and digital initiative. Qualification देखो समझ लो अच्छी क्वालिफिकेशन है इसमें, master degree social sciences, social sciences में सब्जेक्ट बता चुका हूँ मैं बार बार आपको क्या आते हैं, अगर नहीं पता आप गूगल करके देख लो कि सोशल साइंस में क्या क्या सब्जेक्ट आते हैं। Social work, education with at least sixty percent marks in masters, और ऊपर भी यही है, साथ में ऊपर बीटेक या एमबीए करा है सिक्सटी परसेंट मार्क्स से तो भी अप्लाई कर सकते हो।
मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए किस पोस्ट के लिए, देखो किस पोस्ट के लिए चाहिए आपको, सीनियर कंसल्टेंट के लिए। अब एक बात अगर मैं आपको बताऊं आपको, अगर आपके पास मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस भी है या दो साल का एक्सपीरियंस भी है ना आपके पास, और आपने इन कंसर्न सब्जेक्ट में अपना मास्टर्स करा है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, तो you can definitely apply for senior consultant, आपको कॉल आ जाएगी, डेफिनेटली आ जाएगी, ठीक है ना। और कॉल आ जाती है, कोई बात नहीं है। उसके बाद मैं बात करता हूँ और पोजीशन की, देख लो, देखो जो, जो मैं कह रहा था आपसे कि एक पोस्ट ये है, देखो इसमें gender and equity and inclusive education, जिसमें एक पोस्ट है, ये सीनियर कंसल्टेंट की एक लाख बीस हज़ार से डेढ़ लाख सैलरी है इसमें भी। देखो इसमें क्या है, master degree in special education, psychology, sociology with sixty percent marks, और पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा कि इसमें डिसेबिलिटी वगैरह बच्चों के साथ आपने काम करो स्कूल वगैरह में। अब मैंने तभी कहा कि मिनिमम टू ईयर या थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी अगर आपके पास है, you can definitely go through for this and filling this form. तो अप्लाई करो, फॉर्म फिल डेफिनेटली करो इसका, ठीक है ना। अब उसके बाद मैं चलूँ अगली पोजीशन पर, देखो वही है media and community Swachh Vidyalaya initiative, master degree in social sciences with sixty percent marks, पाँच साल का एक्सपीरियंस। अब चलते हैं कंसल्टेंट की पोजीशन पर, जिसमें सैलरी अस्सी हज़ार से एक लाख के बीच वेरी करके eighty thousand to one lakh, twenty six position इसमें है। Thirty five year maximum age limit आपकी इसमें रखी गई है, राइट। अब ये समझ लो जो पहली पोस्ट है वो है एन ई पी दो हज़ार बीस समग्र शिक्षा की प्लानिंग एंड पॉलिसी के ऊपर दो पोस्ट है। क्वालिफिकेशन समझो इसकी, इसमें अगर मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस भी आपके पास है तो आप तो जल्दी अप्लाई करो इसमें। इसमें क्या है, master degree in social science, वही psychology, sociology, geography, pol science, economics, rural development, public health, सब कुछ सोशल साइंस में जो आता है वो अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन, सोशल वर्क या फिर बी बी टेक या फिर M B A with sixty percent marks. Three year का एक्सपीरियंस आपके पास होने चाहिए डाटा कलेक्शन या प्लानिंग या पॉलिसी या फील्ड्स काम में, लेकिन यार एक साल का भी है ना तो अप्लाई कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, आपको डेफिनेटली आ जाएगा Notification एलिजिबल इंटरव्यू का, ठीक है। छह पोजीशन है इसमें आपकी, documentation, content development, campaign management, Samagra Shiksha scheme and assessment के अंदर। अब स्पेशली फॉर साइकोलॉजी वाले इसमें अप्लाई जरूर करना है, असेसमेंट वगैरह का काम इसमें आपका रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाना अप्लाई करने के लिए, नहीं देखो हाँ इसमें जाना अप्लाई करने के लिए, ठीक है ना। तो आपका इसमें देखो ये पोस्ट आपकी दिखाएंगे, ये quality and innovation, master degree in social work वगैरह, साइकोलॉजी एम एस डब्ल्यू वाले इसमें जरूर अप्लाई करना। तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा आपसे quality and innovation school education में, तो आपको आराम से आपको क्वालिफाई इसमें कर देंगे इंटरव्यू के लिए, वन ईयर का भी है तो। तो छब्बीस पोजी-, छह पोजीशन आपकी किसकी है, छह पोजीशन आपकी कंटेंट में है, जिसमें जिसमें कंपेन मैनेजमेंट, सोशल मीडिया, देखो सभी में क्वालिफिकेशन सेम है। बहुत सारे subject, digital marketing, communication, M B A, psychology, sociology, M S W, economics, pol science, rural development, public health, सब कुछ मांगा हुआ है भाई, ग्राफिक आर्ट्स, एम एफ ए, सब कुछ है। तो you can apply, ठीक है, फॉर this post. One year का एक्सपीरियंस भी है तो अप्लाई करो, मिनिस्ट्री की बहुत स्पेशल सर्विस होती है भाई, ठीक है ना। तो ये मत समझना कि आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस नहीं है, नहीं अप्लाई करना, नहीं, एक साल का भी है तो अप्लाई करो। बाकी जो बचते हैं फ्रेशर्स वाले, तो फ्रेशर्स के लिए तो वैकेंसी में डालते ही चैनल पे, डी ट्रिपल एस बी की डाली है, एम्स की अपलोड करी हुई है, ठीक है। अभी एक दो दिन में और पोजीशन आने वाली है एन एच एम में, वहाँ फ्रेशर वाले जा सकते हैं।
ठीक है। तो और देखो, और बात करता हूँ टीचर एजुकेशन की पोस्ट है, दो पोजीशन है, M A psychology, sociology, education, social work, sociology, sixty percent marks होने चाहिए। टीचर एजुकेशन में चले जाओगे, बी एड वगैरह करा तो आपको तो और भी प्रेफरेंस मिलेगी, एम एड करा तो तब भी प्रोफेशन मिलेगी आपको, ठीक है। टीचर एजुकेशन निष्ठा प्रोजेक्ट है, इसमें वही सेम क्वालिफिकेशन जो ऊपर थी, राइट। फिर एन सी एफ का प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है, सेम क्वालिफिकेशन ही है। फिर आई सी टी सेम क्वालिफिकेशन है, बस यहाँ पे एम टेक वगैरह मांगा हुआ है क्योंकि आई सी टी के ऊपर काम है। फिर देखो आपकी देखो कुछ पोस्ट और है आपकी, जैसे कि आपने बी एस सी करी है, ठीक है, तो अप्लाई कर सकते हो डाटा एंड स्ट्रेटेजी यूनिट में, ये graduation के लिए हो गई आपकी। आपने लीगली आप, आप एल एल बी करी है तो आप अप्लाई कर सकते हो इसमें। ये एक पोस्ट है इंस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट विद्यांजलि, ये अच्छी पोस्ट है एक, इसमें वही साइकोलॉजी सोशियोलॉजी वाले अप्लाई करना है, एमबीए वाले अप्लाई कर सकते हो, और तीन साल का एक्सपीरियंस इसमें भी मांगा हुआ है। टोटल आपकी कितनी हो गई, थर्टी फाइव प्लस पोस्ट में आपको बता दी है। और एक बात सुन लो, एक साल का एक्सपीरियंस भी है, आप जाओ अप्लाई करने के लिए कंसल्टेंट के लिए। दो साल का एक्सपीरियंस भी है तो सीनियर कंसल्टेंट कंसल्टेंट में अप्लाई करो सीधे जाके, ठीक है। ये बात याद रखना, अप्लाई जरूर करना, क्योंकि टाटा इंस्टीट्यूट में क्या हुआ था, अभी जो टाटा इंस्टीट्यूट में बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, अभी एक दो दिन में आपके पास वीडियो भी आ जाएंगी। इस टाटा इंस्टीट्यूट के उत्तराखंड में एक सौ दस पोजीशन आई थी, मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई, एक सौ दस पोस्ट थी, उसमें लिखा था कि minimum one year experience for field और ग्रेजुएट, और सैलरी थी पैंतीस हज़ार रुपये। और प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए तीन साल एक्सपीरियंस प्लस ग्रेजुएट, सैलरी थी फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड। अब देखो जो फ्रेशर थे ना, जिन्होंने कुछ जो, जो मतलब graduation करके मास्टर्स करके जो फ्रेशर थे, मैंने कहा था अप्लाई करो, उनका उन्होंने अप्लाई किया, उन्होंने मानी मेरी बात, और सबको कॉल आई है इंटरव्यू के, सबके इंटरव्यू अच्छे गए, सबको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कॉल भी आ गई है। तभी मैं कहता हूँ अप्लाई करा करो, कॉल कुछ डिपार्टमेंट आपको डेफिनेटली रिप्लाई देते हैं, अच्छा रिप्लाई देते हैं। अब इसमें कुछ बात और कर लेते हैं हम इसके बारे में। देखो देखो भाई, आपकी जो जॉब की लोकेशन है वो आपकी न्यू दिल्ली पोस्टिंग होगी, पहली बात, ठीक है ना। Only Indian citizen can apply, और दिल्ली में आपकी पोस्टिंग होगी, सीधी सीधी बात मिनिस्ट्री के अंदर आप काम करोगे, आपको कंप्यूटर नॉलेज आनी चाहिए, आप आपसे पूछ सकते हैं इंटरव्यू वगैरह में कंप्यूटर की। ऐसा नहीं कि आपको इंग्लिश बहुत अच्छी इंग्लिश आनी चाहिए बोलना, नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर आपको आपकी कमांड हिंदी में अच्छी है तो आप फॉर्म भरो, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। अब देखो यहाँ पर द सिलेक्शन कैसे होगा आपका, रिटन टेस्ट एंड देखो इंटरव्यू या फिर रिटन टेस्ट। वो बच्चे अगर ज़्यादा होंगे तो रिटन टेस्ट हो सकता है, लेकिन अगर बच्चे कम ही रहते हैं मिनिस्ट्री में अप्लाई करने के लिए तो रिटन टेस्ट नहीं होगा, आपका इंटरव्यू होगा बेसिकली शॉर्ट लिस्टिंग होने के बाद। आपकी जो एज काउंट होगी वो थर्टी सितंबर दो हज़ार तेईस से काउंट होगी, ये बात याद रखना, ठीक है। और देखो ये हो गया आपका, ये मैंने आपको बता दिया। बाकी देखो फॉर्म भरने के लास्ट डेट है ट्वेंटी एट नवंबर तक आप फॉर्म भर दो। उसके बाद भी, इस वीडियो के बाद भी अगर कोई क्वेरी आपके पास है, कोई क्वेरी आपकी रहती है तो ये मेल आईडी है, इस मेल आईडी पर अपनी क्वेरी जो है आप पूछ सकते हो। अब ये मत पूछना है वहाँ पे क्वेरी में कि सर वन ईयर एक्सपीरियंस अप्लाई करूँ नहीं करूँ, तो मना कर देंगे, ठीक है, ये मत पूछना। बाकी आता कोई क्वेरी होगी फॉर्म से जुड़ी हुई तो यहाँ पर पूछ लेना। और अप्लाई करना है ऑनलाइन, ऑनलाइन का लिंक अप्लाई करना डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ, अप्लाई कर लेना। बाकी देखो इस पीडीएफ में भी आपको लिंक मिल जाएगा, मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ मिलेगा। ये देखो, the complete detail vacancy qualification eligibility criteria available for this, ठीक है। तो चलो खोल लेते हैं इस लिंक को भी।
यहाँ पर जा सकते हो। आठ नवंबर से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, अट्ठाईस ट्वेंटी एट नवंबर ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर इलेवन फिफ्टी फाइव पी एम पर आपकी फॉर्म की लास्ट डेट रहेगी, ठीक है। ये खुल गई वेबसाइट। चलो भाई देखते हैं इसमें ये एडसिल इसका जो उसको हायरिंग कंपनी होगी उसको दे रखा है, ठीक है। मिनी रत्ना ही है बेसिकली, सबको पता होगा इसके बारे में। अब देखो यहाँ पर online application for recruitment consultant and contract basis technical support Samagra Shiksha. चलो क्लिक कर लेते हैं। अब ये खुल गया फॉर्म, ठीक है। यहाँ से आप Notification वगैरह डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से आप आपको फॉर्म भरना है, अट्ठाईस नवंबर लास्ट डेट है आप, ठीक है। यहाँ से आप फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पर अगर आप नए हो तो टू रजिस्टर कर क्लिक करना, बस आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर ये लोड हो रहा है, अभी लोड होने दो इसको, वेट कर लेते हैं थोड़ा देर। आ, वेट पूरा हुआ, बस खुल गया फॉर्म। यहाँ से फॉर्म भर सकते हो। बाकी ये क्या है, इसको भी देखते हैं एक बार। ये कोई नई है क्या? नहीं, वही है आई थिंक, नई नहीं है ना ना, चलो सेम ही पोजीशन है, उसका Notification है, ठीक है। तो दोनों डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ आपको, मैं पीडीएफ भी दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में ही वीडियो का आपको ऑनलाइन का लिंक भी दे रहा हूँ। यार अप्लाई करो इसमें, डेफिनेटली आपको मैं चाहता हूँ, आई विश आप सब जल्दी अच्छी मिनिस्ट्री में सर्विस लग जाए आपकी। बाकी कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर सिलेक्टेड फॉर टिस, जिनका टाटा इंस्टीट्यूट में है उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, जल्दी उनके ऊपर वीडियो आ जाएगी जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, आपको मोटिवेशन उससे मिलेगा कि फ्रेशर्स उसमें अप्लाई हुए हैं, फ्रेशर्स उसमें सेलेक्ट हुए हैं, अच्छी अच्छी पोजीशन है प्रोजेक्ट हेड वगैरह की, ठीक है। तो आ, बाकी चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जाओ, चैनल में काफ़ी कंटिन्यू अपडेट आती ही नहीं नहीं आपके लिए, तो आपका फर्ज बनता है चैनल को शेयर करा करो, वीडियो को लाइक करा करो। बाकी जल्द मिलते हैं हम लोग एक और अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।